आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ Which of the following terms is related to silk production? पूछा गया है कि यह जितने भी terms given है उसमें से silk production से कौन सा related है तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या options given है First है यहाँ पर Flory Culture Flory Culture एक ऐसा culture होता है जहाँ पर Flowers के culture जो है वो दिखाई देते हैं यहाँ पर Silk Production नहीं दिखाई देता है Instead हम कह सकते हैं कि जो angio sperm plants होते हैं उन angio sperm के growth को और flowering को यहाँ पर देखा जाता है Next है जो कि tissue culture बोला गया है और tissue culture एक ऐसा technique है हम कह सकते हैं जहाँ पर tissue को extract किया जाता है out of the body और उसको laboratory condition में यानि lab में grow कराया जाता है for different type of purposes Sylvie culture का बात करें तो Sylvie culture एक ऐसा culture होता है जहां पर cut किया जाता है trees को फिर उसे utilize किया जाता है और फिर क्या किया जाता है कि new trees को उसी place में grow कराया जाते है Next है जो कि epical हचर बोला गया है और epical हमें पता है कि यह bees के culture को बोला जाता है जिसके through honey जो है वो extract किया जाता है और last जो हे वो है यहाँ पर जो की ceremony culture बोला गया है और basically ceremony ceremony culture ही वो culture है जहां पर हम कह सकते हैं कि जो silk moths होते हैं यह फिर silk worms होते हैं उनको culture किया जाता है और फिर उनको Rear करके यहाँ पर silk के threads को निकाला जाता है और इसी वैशे silk production में जो हम कह सकने हैं जिस टेकनीक का यूज होता है इसिए प्रोडक्षिन में या पर जिस टेकनीक का नाम हम लोग यूज करते हैं वो हो जाता है सेरी कल्चर तो correct answer हो जाएगा इन सभी में से सेरी कल्चर और इसी को हम tic कड़् लेंगे क्लासिक्स स्ट्वेल से लेके नीट आयाइटी जेही मीन्स और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर